गुड मॉर्निंग सभी को नमस्कार। आज हैं हम हरतोला में और आपको दिखाता हूँ वो सामने का शानदार नज़ारा।
यह भी हरतोला के सामने का नज़ारा है जो पहाड़ों की खूबसूरती और हिमालय को दिखाता है। तो देखिए कितना शानदार नज़ारा है हमारे इसमें पहाड़ों का।
तो ये जो हरतोला है, यहाँ का जो नज़ारा है बेहद खूबसूरत है। और हमारे पूरे नैनीताल के अगर मैं बात करूँ तो हरतोला उन सब में एक सबसे बेहतर नज़ारे के साथ नज़र आता है। दिखाता हूँ आपको शानदार आज हिमालय की। तो ये नज़ारा है आज हिमालय का। आज हिमालय कहीं कहीं पर नज़र आ रहा है। आप देखिए इस जो सामने मेन सेंटर है, यहाँ पर हिमालय नज़र आ रहा है और इतना बेहतरीन नज़र आ रहा है आज, बहुत मज़ेदार है। आप लोग भी हमारे रोज़ इस तरह के पहाड़ों के व्यू देखने के लिए हमारी वीडियो में बनी रहे और देखिए यहाँ के पहाड़ों के शानदार नज़ारे। बने रहिए हमारे रोज़ के वीडियो में कि किस तरह के यहाँ पहाड़ के नज़ारे दिखते हैं और रोज़ में यहाँ मौसम चेंज होता है, रोज़ पहाड़ों की खूबसूरती निखरती है। बात आती है बेरोज़गारी की। मैं देखूँ तो बेरोज़गारी पहाड़ों में है ही नहीं। जो आज प्लान का कारण है वो हो गया है सिर्फ दिखावा। ये देखिए सेब और ये सामने हिमालय नज़र आ रहा है आपको। इस इधर देखेंगे तो आप सामने हिमालय देखिए कि किस तरह से सेब लगे हुए, पूरे भरे पड़े हुए हैं यहाँ पेड़ सेबों से। अगर इनकी सही से देखभाल की जाए तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर फल हो सकता है। आज मार्केट में अगर हम बात करें, मार्केट में इस सेब की कीमत, जो सेब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए जो ये लगे हुए हैं ना ये सेब, ये सारे, ये ये सेब की कीमत मार्केट में दो सौ रुपये किलो। तो दो सौ रुपये किलो जब ये मार्केट में यहीं बिक रहा है हमारी लोकल मार्केटों में, अगर हम इसको बाहर एक्सपोर्ट करें तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर बिजनेस हो सकता है। और यहीं के लोगों के लिए ये एक अच्छा मौका है जो हमारे यहाँ से पलायन हो रहा है। आज गांव पे युवा शक्ति देखने को नहीं मिलती, कोई युवा वर्ग नहीं है, उसका कारण कहीं ना कहीं हम ही लोग हैं। तो हम लोगों को अपने पहाड़ बचाने हैं तो थोड़ा अलग सोचना होगा दोस्तों, थोड़ा अलग माइंड लगाना होगा कि हम लोग कहाँ पर गलती कर रहे हैं। और और भी काफ़ी सारे रोज़गार हैं पहाड़ों में, ऐसा नहीं कि सिर्फ नौकरी ही एक रोज़गार है, काफ़ी सारे रोज़गार हैं पहाड़ों में। होम स्टे है, टूरिज्म है, टैक्सी सर्विस है। हम लोग अगर एक सही तरीके से काम करें तो काम की कमी नहीं है। तो आप भी पहाड़ों से पलायन ना करें, बल्कि स्वरोज़गार पर ध्यान दें। मैं आप लोग को बार बार स्वरोज़गार की बात करता हूँ क्योंकि मैं भी जॉब छोड़कर यहाँ आया हूँ वापस। तो इसलिए जॉब छोड़ी क्योंकि कुछ अलग करना था, नहीं तो जॉब में भी सब लोग बोलते हैं अच्छा हो रहे हैं, कुछ अलग करना है ना तो कुछ अलग सोच रखनी होगी, तभी जाके कुछ अलग कर पाएंगे आप। देख रहे हैं अभी कितनी सुंदर जगह में हम लोग, ये पूरा सामने हिमालय, चारों ओर ये हिमालय नज़र आ रहा है। आप इधर देख रहे हैं सारा हिमालय नज़र आ रहा है और इस इस तरह के पहाड़ हैं। देखिए तो आप लोग भी यहाँ रहें और यहीं के स्वरोजगार पर ध्यान देंगे तो काफ़ी कुछ हो सकता है। ये हमारा सुंदर सा हरतोला का गांव है। तो फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो में नए रोज़गार के साथ। तो आप लोग भी और वीडियो भी देखते रहिए हमारी और इंजॉय कीजिए हमारे शानदार पहाड़ों का। Welcome to uttarakhand.